नमस्कार दोस्तो अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी बिग ब्रेकिंग में जिस वक्त आ रही है आज रात भारत में तूफान आने वाला है खतरनाक बारिस दोस्तो भारत के सत्रे राज्यों में देखने को मिलेगी पिछले 48 घंटों में 125 से जाता लोग की मोत अलग अलग राज्यों में हो गई है जगे जगे भेंकर से खतरनाक भेंकर आका से बिजली गिर रही है जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है खेत खलियान पानी से लबा लब भर गई है फसले पानी में चौपट हो गई है पूरी फसल बरबाद हो गई है और अभी अभी दुस्तो आठ बजे मुख्य मंत्री योगी आदित्तिनात ने सभी जिलादी कारियों को सक्त आदिश दे दिया है जिन किसानों की फसल बरबाद होई है अगले साथ दिन के भीतर उन्हें मुखावजा मिल जाएगा मध्य प्रिदेश सरकार ने भी मुखावजे का ऐलान कर दिया है बहुती बड़ी ख़वर सकता आई है राजिस्तान, हरियाना, पंजाब, दिल्ली, उतराखंड, हिमाचल प्रिदेश, जम्मो कस्मीर, महारास्ट, केरल, करनाटक, छतिशगड, जारखंड, ओडिसा, पस्चिमंगाल, उतर प्रिदेश, बिहार के अंदर मोसम खतरनाक हो गय बहेंकर से अती बहेंकर दुस्तो ओले गिर रहे हैं और तेज रप्तार से आंदी तूफान चल रहा है, लेकिन आज रात 550 से जादा दुस्तो जिलों के अंदर तूफान आने वाला है, आज पूरे दिन दुस्तो जबरदस्त बारिस्वी है, जगे जगे बहेंकर से अती बह जिसके चलते भारी नुकसान की भी ख़वर सामने आ रही है यूपी के लगबग 60 से जादा जिलो में भारी भैंकर दूस्तों ओले गिर रहे हैं राजिस्तान के अलग अलग हिस्तों में ओले गिरे हैं और पूरे राजिस्तान के अंदर दूस्तों जम कर वारिस हो रही है दिल प्रतापगड पीली भीत यानिकी कुल मिलाकर उत्तर प्रदिस के 60 जिलों में खतरनाक बारिस हो रही है यहाँ जण जीवन अस्त वियस्थ है और अगले दुस्तो पांच दिन तक भैंकर से अती भैंकर बरफारी होगी उत्राखंड हिमाचल प्रदिस के अंदर वहाँ दुस्तो हाहा कार मचने वाला है जगे जगे दुस्तो भारी भेंकर आपको बता दें बरफारी भी हो सकती है इसमें किसानों को सबसे ज़्यादा नुक्सान हो रहा है और दुस्तो बता दें कि 24 मार्च तक मौसम में इसी पिरकार खराब रहेगा लेकिन आज रात सबसे ज़्यादा असर रहने वाला है पस्चिम विक्छोव का आज रात तूफानी बारिस और तूफानी भेंकर मोटे मोटे ओले गिर सकते हैं जगे जगे आकासी बिजली गिर सकती है सभी दोस्तों से अपेर है कि भारी बारिस के चलते वहार ना निकले नदी नालों से दूर रहें पेडों की नीचे खड़े ना हो और अगर दोस्तों आप कच्चे घर के अंदर रेते हैं तो उसे खाली करके किसी अन्य जगे पर सरण ले सकते हैं क्योंकि कच्चे घर गिरने क जैसे भी साथ लोगों ने दम तोड़ दिया है और लट रहें सुरक्षित्रें वर्तमान में आपके छेत्र का मोसम कैसा है कॉमेंट में लिखें चेनल को सब्सक्राइब करें